जैश्री राम पूरी दुनिया में अभी यही जैकारण लग रहा है 2024 में सिर्फ साल ही नहीं बदला बदला है पूरा का पूरा युग जिसका आगाज आगामी 22 जन्वरी को होने जा रहा है शुरुआत सनातन की ताकत्ती है जिसका आरम ही प्रचंड है देवादी देव प्रभुश्री राम की जन्म भूमी आयोध्या के नव निर्मित मंदिर में राम लला की नीले पत्थर से बनी 50 इंच की खड़ी प्रतीमा का शिलानियास होने जा रहा है इस शुब दिन का पूरे डेश को बेसबरिस से इंतजार है मेवाद वागड की राम भक्तों को अयोध्या नगरी और प्रभुशी राम से जुड़ी तमाम दरोहरों को केमरे की नजर से संजो कर दिखाने का संकर्प दक्षिरी राजस्थान में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले उदैपुर नियूज ने लिया और मेवार की गंगा माने जाने वाली पिछोला जील के राम घार से दर्जनों भक्तों की मौजूदगी में पवित्र जलकलश लेकर अयोध्या की सरियू सरोवर में समाहित करने के लिए राम से राम तक की हमारी धार्मिक यात्रा का शुभारम हो गया आईए सबसे पहले आपको बताते हैं कि दक्षिनी राजस्थान से धर्म नगरी अयोध्या तक कैसे पहुँचा जा सकता है और उसके कौन-कौन से रास्ते हो सकते हैं दक्षिनी राजस्थान से अयोध्या जाने के तीन मार्ग हैं वायू मार्ग, रेल मार्ग और सडक मार्ग अगर आप वायू मार्ग से जाना पसंद करते हैं तो उदैपूर से दिली और दिली से सीधे अयोध्या भी जा सकते हैं या कानपूर और लखनव एयरपोर्ट पहुचकर सड़कमार्ग से अयोध्या पहुच सकते हैं। उदैपूर से दली ठहराओ के बाद अयोध्या की हवाई यात्रा का शुल्क करीब करीब 10,000 प्रती व्यक्ति लग सकता है। वहीं अगर आप रेल मार्ग से जाना पसंद करते हैं तो कभी गुरू एक्सप्रेस से 1240 किलो मीटर की दूरी पूरी करके अयोध्या तक जा सकते हैं। 25 घंटे के सफर का प्रती यात्री शुल्क करीब 17,000 रुपय आता है। वहीं उदैपूर से ट्रेवल्स और रोडवेज बसों के माध्यम से भी अयोध्या पहुँचा जा सकता है। लेकिन अभी यहां से लखनव तक की ही बस सिवा है जिसका शुल्क करीब प्रती व्यक्ती 12,000 रुपय आता है। लखनव से हर घंटे बस 130 किलोमीटर की दूरी तैकर अयोध्या पहुचती है। वहीं आप अपनी कार या टैक्सी से भी अयोध्या पहुच सकते हैं। उदैपूर से अयोध्या जाने तक के दो सड़क मार्ग हैं। पहला उदैपूर से कोटा, बारा, शिवपूरा, जासी, कानपूर, लखनव और अयोध्या। वहीं दूसरा सड़क मार्ग है उदैपूर से रात समंद, जैपूर, आगरा, लखनव और अयोध्या। हमारी टीम ने इस मार्ग से पिछोला का पवित्र जल कलश लेकर सर्योध तट तक राम से राम तक की अपनी धार्मिक यात्रा कोहरे और जगा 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 जाम में फस्ते निकलते डेड़ दिन में पूरी की। मंदिर बनेगा बड़ा प्यारा, राजा राम का अवध में। मंदिर बनेगा बड़ा प्यारा, राजा राम का अवध में। मंदिर बनेगा बड़ा प्यारा, राजा राम का अवध में। राम का अवध में राजा राम का अवध में। अजबूद, अजबूद, अजबूद होगा नजारा, राजा राम का अवध में। अजबूद होगा नजारा, राजा राम का अवध में। राम ने बशिष्ट जी के चरणों को छुआ था। राम जी ने त्रेता युग में ब्रह्मिलश्वी बशिष्ट जी के चरणों को छुआ और प्रथम तिलक राजलक त्रेता में हुआ। और दूसरा तिलक चल युग में 22 जनवरी को संदो हजार चोविस को होने जा रहा है बंधो। तु बुले सर्जों भाईया की अवध्या धाम की जे हो। बड़े ही खुशी की बात है भाईया हमसे मिले मयूर जोशी जी जो एक कलस लेकर के अपने धर्ती से उदयपुर से राजस्तान से और अजुद्या की पावंधरा में आये और वेद मंत्रों के उच्चारण के द्वारा उस कलस का जल जहां से आप लेकर के आये जिस धर्ती राजस्तान से इस सर्जु मैहीं किया गा और यहां से नवीन जल भगवान राम चंडी जी सर्जु में शनान करते थे ऑर यहीं बैठ करके संध्य करते थे पूजन करते थे वही भूम है जान पर हमारे मायोरी जोसि जी बैठे हुए हम सब यहाँ तमाम लोग बैठे हैं तो यह वही धर्ती आज पावन पविद्धर्ती पर हम सब लोग उपस्थित हैं तो उसका वेधमंत्र के उच्चारन के द्वारा आप लोग देखेंगे कि उस कलस को जो है कलस के जल को और नारियल को कलावा को यहां पर बिसर्जित किया गया और नया जल वहां के उधे पुर्वासियों के कल्यार के लिए भाईया के जो सुबचिंतक हैं जो आप रेमी भगवान के भगत वैठे उनके कल्यार के लिए यहां से जल जो है ले जा रह कि या हम एक दो मंत्र आपको इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुँजाना चाहते हैं ओम भद्रम करने बेशन याम देवा भद्रम पशेमा जविल्य जत्राह इस्तिरई रंगई सुष्टवागुं सस्तनो बिर्वजेमा देवहितम यदायु हूँ ओम तक्यक्षुरदेवहितम पुरस्ता छुक्रमुच्यरत पशे मशरदाशतम जीवे मशरदाशतम श्रनुया मशरदाशतम पब्रवा मशरदाशतम अधीनःष्या मशरदाशतम अधीनःष्या मशरदाशतम अधीनःष्या मशरदाशतम अधीनःष्या मशरदाशतम अधी तो यह हमारे वेदों का मंत्र है जो वेद पावन पवित्र है जिस वेद के मंत्रों का उच्चारण मर्यादा पुर्शोत्तम भगवान से रामचन जी भी वेद पुरान सुनहिमन लाई आप कहाए अनुजह समझाई स्वयम सुनते थे और अपने भाईयों को अपने इस्टमित्रों को भी वेद का मंत्र सुनाते थे यह इतना पावन और पवित वेद मंत्र है और इसी मंत्र के द्वारा कलस का पूजन हुआ पंदन हुआ जी सबही राजस्थान से अयुद्या आवा जाए और यहां पर भगवान राम चंजी के दर्शन कईके उनके जन्भून के दर्शन कईके अपने जीवन का सफल बनावें क्योंकि मानों जीवन के यही उद्देश बाय गुश्वामी तुलसीदाज जी राम चेट मानस मा के पुर्णे से मिला है और वहुक्त बड़ा पुर्णे का उनों रहा जो राम जनम भूमिक दर्शन कर एक सवभाग मिला है तो आप सबही 22 जनौरी संदो हजाच चोबिस को हमारे राम लला जो है अपने गर्ब ग्रावा पर विष्थ होई जही है अपने निरस्थान पर आ आई के दर्शन करें तो कि जो विरोधी लोग बाटे हो तो लगाता है विरोध करते बाटे विरोध से कौनों फ़रक पड़े वाला नहीं बाहा है और यह बहुत सुंदर पंक्ति बहुत प्रसिद्ध बाहा है कि काईदे में रावाता फाइदे परा बेशक पहनलो हमारे ज यह हो तो 84,000,000 योणिया पार करने के बाद हमें मनुष्य जनम मिला है और ऐसे राम जन भूमी के दर्शन करने के लिए हम आई हुए है आयोध्या दाम में है तो हम तो काफी खुश नसीब हैं तो हम आयोध्या दाम में है बुला रहें प्रभुश्री राम आप भी आए आ आयोध्या धाम, आयोध्या से आप सभी को राम राम आयोध्या से जुड़ी बहुत से ऐसी अंचुई कहानिया हैं जिने शायद आपने भी कभी नहीं सुना होगा उन सभी को सिलसिलवार आप तक पहुचाने का संकल्प हमारा है हमारी खास पेशकस आयोध्या से राम राम का एक भी एपीसोड आप देखना न भूलें अगर आप भी सचे राम भक्त हैं तो इस वीडियो को अपने तक ही सिमित नहीं रखें और जादा से जादा वाइरल करें ताकि अयोध्या से जुड़ी हर जानकारी मेवार वागर की जनता के साथ दुनिया भड़ तक पहुँच सके और हर मन इसे देखने के बाद जैसी राम का उद्गोश करते हुए अयोध्या जाने के लिए निकल पड़े नमस्कार